नमस्कार, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दरअसल में आज जो मैं बात आपसे करना चाहता हूं उसको समझना बहुत ज़रूरी है। पिछले दो तीन दिनों में जिस तरह से आपने देखा होगा कि बहुत से कांग्रेस से ऐसे चेहरे पासा पलट के बीजेपी की तरफ गए हैं जिनकी उम्मीद शायद कम थी। अचानक से संजय निरुपम बगावती हो जाते हैं। अचानक से एक दिन vijendra singh बीजेपी में शामिल दिखते हैं तो अगले दिन गौरव वल्लभ भी, जो वो गौरव वल्लभ जो बीजेपी के हर नेता से पाँच ट्रिलियन की जीरो पूछा करते थे, बीजेपी के पाले में जाते दिखाई देते हैं। ऐसे बहुत से नेता हैं, बहुत लंबी फहरिस्त है, लेकिन इस फहरिस्त के बढ़ने की या फिर अचानक से ही ये चुनाव के दौरान इस फहरिस्त में ऐसे नाम आ जाना जिनकी कल्पना भी नहीं की हो, इसके पीछे क्या वजह है? ये बहुत सोची समझी साजिश है कि अचानक से इनका दिल बदल गया। ऐसा नहीं है, दरअसल ये एक साजिश है चुनाव से मन घिनवा देने की। आपको इससे इतनी चिढ़ हो जाए कि वोट डालने के लिए आप निकले ही नहीं। ये एक स्ट्रेटेजी होती है जिसका प्रयोग इस वक्त सत्तारूढ़ पार्टी पूरे जोर से कर रही है। ये सिर्फ पार्टी के नेताओं को नहीं ले जा रही, बल्कि साथ में उनके मुंह से या उनके हाथों से ऐसे ऐसे वक्तव्य या ऐसे ऐसे बयान दिलाए जा रहे हैं जिसका सीधा आघात कांग्रेस पार्टी को नहीं बल्कि कांग्रेस पार्टी के वोटर को पहुंचता है। ये होता कैसे है जानना बड़ा दिलचस्प है। लोगों को तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल करना, कल तक जो लोग उन्हें गाली देते थे उन्हें माला पहनाकर अपने दल में लाना, जो आपके सोशल मीडिया हीरो बने फिरते हैं उन्हें उनके विचार से ठीक उल्टे खड़े होते देखना, ये एक तरीका होता है कि आप लोगों का लोकतांत्रिक तरीकों से, राजनेताओं से, चुनाव से, सबसे पूरी तरह से दिल हट जाए।
कांग्रेस के अंत की कामना करने वाले करोड़ों लोगों का अंत पिछले 130 साल में हो चुका है। संजय निरुपम जी, तमाम कांग्रेस का अंत करने वाली विचारधाराओं का अंत हो चुका है। आप कांग्रेस के अंत की कामना मत कीजिए, आप अपने उज्जवल भविष्य की कामना कीजिए, क्योंकि नीति, नियम, नैतिकता और भाषा का माधुर्य तो आपने गिरवी रख दिया है विरोधियों के अंदर। कायरता है युद्ध के समय अपने क्षेत्र को, अपनी साइड को और अपनी सेना को छोड़कर जाना और दूसरे के यहां बैठने से पहले किताबों की ज्ञान की बातें बांचना।
आप क्या नेहरू जी के बारे में बात करेंगे, क्या गांधी जी के बारे में बात करेंगे, क्या आप आध्यात्मिकता के बारे में बात करेंगे, क्या धर्म के बारे में बात करेंगे और क्या धर्मनिरपेक्षता के बारे में बात करेंगे। राम, भगवान श्री राम हमारे आराध्य हैं और भगवान श्री राम आप जैसे लोगों के लिए राजनीति का विषय वस्तु है। हमें तो गर्व है कि हम लोग भगवान श्री राम के वंशज हैं, लेकिन आप लोग भगवान श्री राम के नाम पर चंदा भी चोरी करते हैं और उसके बाद राजनीतिक रोटियां भी सेकते हैं और वोटों की राजनीति भी करते हैं, जहां आप जाने की बात कर रहे हैं।
मुक्केबाज विजेंद्र हों या फिर संजय निरुपम या जयंत चौधरी या गौरव वल्लभ हों या फिर शहला, इस तरह के हजार नाम हैं। ये रोज पानी पी पी कर जिन्हें गालियां दिया करते थे, आज उन्हीं के पट्टे गले में डालकर घूम रहे हैं। यही नहीं, बहुत से लोग तो इनके खिलाफ लिखते थे, रात में लिखकर सोते थे और सुबह बदल जाते हैं। एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे, नाम था सूर्य प्रताप। बड़ा उल्टा सीधा लिखते थे, पता नहीं जुबां पर क्या लगा कि रातों रात बदल गए और सुबह उठे तो मोदी भक्त हो गए। सुबह उठे तो उन्हें याद आया कि मैं तो हिंदू हूं और राम मंदिर हिंदुओं के लिए बहुत ज़रूरी है। अचानक से शायद उन्हें रात को सपने में आया कि हिंदुत्व तो खतरे में है अगर आप इसी तरह से मोदी जी और सरकार पर सवाल उठाते रहे, इसलिए आईएएस साहब सुबह उठे और भगवा हो गए। स्थिति यह है कि लोगों का चुनावी प्रक्रिया और आयोग दोनों से भयंकर भरोसा उठा है। ऐसे में जब मन घिना होना तो लोग वोट डालने निकलेंगे, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा हो जाता है। हालात ये हैं कि किसी का भी कभी भी बदल जाना अब कुछ गलत लगता ही नहीं। नैतिकता, कमिटमेंट, जुबान, किसी चीज़ का कोई भरोसा नहीं। सुबह आपके साथ चाय पीकर लोग सत्ता को कोसते हैं और 11 बजे ही दूसरे दल का पट्टा गले में डालकर आप ही के ऊपर गुर्राने लगते हैं। ऐसे में क्या ही कहा जाए।
जो ये जो लड़ाई है, ये, ये जो लड़ाई है, ये लोकतंत्र और कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान को बचाने की लड़ाई है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी और इंडियन इंडिया अलायंस लोकतंत्र के लिए लड़ रहे हैं, संविधान के लिए लड़ रहे हैं, और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री मोदी जी, अमित शाह जी और बीजेपी के लोग, आरएसएस के लोग संविधान को और लोकतंत्र को खत्म करने में लगे हुए हैं। धन्यवाद।
हमने देश को जो आजादी दिलाई, उस कुर्सी पे आके आप बैठे हो, और वो भी जो जवाहरलाल नेहरू जी और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने इस देश को जो लोकतंत्र का मंत्र दिया, संविधान दिया, उस संविधान और लोकतंत्र के वजह से ही आप इस देश में प्रधानमंत्री बने हो। तुम्हारा कुछ भी नहीं है। और आज जिस आजादी के वजह से, जिस डेमोक्रेसी के वजह से, संविधान के वजह से आप ऊपर आए, आपको स्थानमान मिला, उसी को कुचलने की कोशिश कर रहे हैं।
दरअसल जैसे मैंने पहले कहा कि ये सारी इनडायरेक्ट कोशिश लोकतंत्र को खत्म करने की है। अब यूं लगने लगा है कि कांग्रेस तो एक बहाना है। कांग्रेस के बहाने जो लोकतंत्र पे निशाना साधा है सरकार ने, ये उसी का एक तरीका है। 400 पार, इस बात को लेकर अक्सर आपने सत्ता के नशे में चूर नेताओं के मुंह से असलियत सुनी है। अब एक गुजरात की नेता भी उस असलियत पर मोहर लगा रही है।
वो तो 400 नहीं, 400 ज्यादा, 410, अगर पूरा 410 वेगा अपना तो आपा जो चाहेंगा, जो संविधान में संशोधन आपा कर पावांगा। और यो अगर आपा सोचांगा नहीं, आपा नहीं हो जो तो 25 साल बाद अपना छोरो छोरी अपने गालियां देगा, भी कहेगा कि मारा माँ बाप था मारा वास्ते कई करने गया, माँ आटे कटे रेवा, माँ अणी देश में रेवा कि बाहर नहीं जावा, अंडे वास्ते।
खैर, हम सब ने अन्ना आंदोलन का वक्त भी देखा है। तब कमजोर सरकार थी और मजबूत नागरिक। हमारे सेलिब्रिटी भी बड़े सशक्त थे। तब की टाइमलाइन पर जाकर देखिए, हर कोई क्रांतिकारी था। कोई मनमोहन सिंह पर जोक क्रैक कर रहा था तो कोई सोनिया गांधी का मजाक उड़ा रहा था। राहुल पर ठहाके लगते थे और राहुल को पप्पू बना के गली-गली पहुंचाया गया। एक सेलिब्रिटी ने लिखा कि अच्छा है कि मैं डॉलर का कच्छा पहनता हूं, कहीं रुपए का पहनता तो शायद गिर जाता। एक ने लिखा कि पेट्रोल इतना महंगा है कि 5 ग्राम दे दो, टंकी में नहीं गाड़ी पर स्प्रे करना है ताकि आग लगा सकूं। ऐसे दर्जनों थे। फिर सारे के सारे ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सिर से सींग। क्या उनका सेंस ऑफ ह्यूमर गायब हो गया है? क्या भीतर का जागरूक नागरिक भी मर गया है? क्या हालात बेहतर हो गए हैं? नहीं। दरअसल मजबूत सरकार आई है और नागरिक कमजोर हो गया है। जब दबाव पड़ा तो सेलिब्रिटी सबसे पहले बिछे। ये तो एकदम सीधा कॉम्बिनेशन है जनाब। कमजोर सरकार, बाआवाज नागरिक, मजबूत सरकार, बेजुबान रियाया। हमको मजबूत सरकार ही तो चाहिए थी। सोचा कि मजबूती का मतलब चीन, पाकिस्तान और मुसलमान की ऐसी तैसी करना होता है। गच्चा खा गए क्योंकि हमने इतिहास, पॉलिटिकल साइंस, नागरिक शास्त्र और समाजशास्त्र पढ़ा नहीं कभी।
खैर, फिर भी धीरज रखिए, अभी आपने मजबूती देखी कहाँ है। सरकारों को कमज़ोर रखने वाला संविधान मरणासन पर है, मगर फिर भी जिंदा तो है और उसे मारने की पूरी तैयारी होती नजर आ रही है। जो विपक्ष में आवाज़ उठाए उसे जेल में डाल दिया जाता है और जिससे जेल से बचना है उसे अपने पाले में खड़ा कर दिया जाता है। जिसे ना जेल में डाल सके ना अपने पाले में डाल सके, उसके कई तरीकों से ज़बान बंद करने की कोशिश की जाती है। किसी की बैंक के ज़रिए आवाज़ बदलने की कोशिश की जाती है या दबाने की कोशिश की जाती है, तो किसी के रिश्तेदारों पे निशाना साध कर उन्हें मजबूर किया जाता है। किसी को ये कहकर दबाने की कोशिश की जाती है कि अगर आपको जेल नहीं जाना है तो फिर या तो खामोश रहिए या राजनीति से दूर हो जाइए। और किसी को ये कहकर राजनीति में लाया जाता है कि बहुत हुआ आपका खामोश रहना, आप हमारे साथ आइए तो आपको या तो हम राज्यसभा भेज देंगे या फिर लोकसभा भेज दीजिए। ये हो रहा है इस दौर में। कांग्रेस के दौर में चोर नेता और ईमानदार नेता के बीच गनीमत खोजनी होती थी। भाजपा के दौर में दंगाई नेताओं के बीच और एक अदंगाई नेता के बीच गनीमत खोजनी होती है। करप्शन तो खैर अब बॉन्ड के जरिए इंस्टीट्यूशनलाइज कर दी गई है और लीगलाइज भी हो गया है। चॉइस नहीं है आपके पास। ऐसे तो पुराने भाजपाई भी जिन्होंने कभी नफरती बयान ना दिया हो, कभी लिंच मॉब की टिप पर ना रहे हों, अब भी होश की बातें करते हैं। मैं उनकी इज्जत करता हूं, मुझे लगता है आपकी भी, आपको भी उनकी इज्जत करनी चाहिए। फिर भी कड़वा सत्य यही है कि दौर नफरत का है। सिर्फ भारत नहीं, दुनिया भर में फार राइट फासिस्ट ताकतों का उभार हुआ है। उग्र राष्ट्रवाद चढ़ान पर है। इस समय सबसे बड़ी परीक्षा है खुद को वोट डालने के लिए तैयार करना और लोगों को प्रेरित करना कि वोट डालें। ये ऐसा चुनाव हो गया है शायद जिसमें ना कोई उत्साह दिख रहा है ना कोई चमक दिख रही है। दो व्यक्तियों ने लोकतंत्र के महापर्व को खरीद फरोख्त बनाकर बेमजा कर दिया है। वोट है मगर पड़ेगा, इस पर प्रश्न बड़ा खड़ा है। ये जो बिन वोट और बिन पैंदी के नेता इधर से उधर डोलते हैं, इनका काम ही है कि आपका इस पूरी प्रक्रिया से मोह भंग हो जाए और निरुत्साहित होकर घर बैठ जाएं। मगर मेरी आपसे गुजारिश है कि इस झांसे में, इस षड्यंत्र में मत फंसिएगा। कोई भी चला जाए, अपना विश्वास मत जाने दीजिएगा। ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है, सब जानते हैं, इसलिए सामने वाला हर स्तर के हर षड्यंत्र को आजमा रहा है।
अपनी चाल चल रहा है। आप सतर्क रहिए, उत्साह बनाए रखिए। भले कोई भी पीठ दिखाकर भागे, यह समझ लीजिए कि अन्याय के विरुद्ध अभियान में सदैव मुट्ठी भर लोग ही रहे हैं। उन्होंने ही प्रचंड भीड़ और अथाह संसाधनों से लैस अन्याय के परोपकारों को हराया है। बस ये वो लोग हैं जिन्हें अपने आप पर भरोसा था, उनका उत्साह कोई कम नहीं कर सका। रणभेरी बच चुकी है, जो निस्तेज रहेगा मारा जाएगा। हिम्मत रखिए, वो हारने जा रहे हैं, उनके डर को महसूस कीजिए, यही विपक्ष कह रहा है। यहीं पर एक राज भी छिपा है कि उसे तोड़िए, ये निपट जाएंगे। यानी कि इस जाल को तोड़िए, इस जाल से बाहर निकलिए तो ये सत्ता, ये राज अपने आप निपट जाएगा। और इस सत्ता के, इस राज को निपटने के लिए उस तिरसठ प्रतिशत का ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बाहर निकलना ज़रूरी है, जो पिछली बार भी इनके खिलाफ खड़ा था। अब उन्हें बाहर निकालने की जिम्मेदारी जिन नेताओं में थी उन पर तो आपका विश्वास शायद ना रहा हो, लेकिन आप खुद और अपने साथ अपने आसपास के लोगों में ये विश्वास जगा सकें कि जब तक आप बाहर नहीं निकलेंगे तब तक कुछ बदलने वाला नहीं है, तो सच में कुछ नहीं बदलेगा। लड़ाई जनता वर्सेस सरकार की होने जा रही है और अगर ये हो गई तो फिर जनता जवाब देगी, सरकार सवाल पूछती रह जाएगी। फिलहाल आज के इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी बहुत मदद होगी। धन्यवाद।